बिहार से हमारी कॉलर हमारे साथ नीतू जुड़ गई हैं। नीतू जी, स्वागत है आपका हमारे प्रोग्राम में। हकीम साहब आपके साथ मौजूद हैं, बात कर सकती हैं आप उनसे।
जी मैम नमस्ते, हकीम सर को भी नमस्ते।
जी
जी जी आदाब, फरमाइए नीतू जी।
सर जानते हैं मेरा पेट में ना बच्चेदानी में सूजन हो गया है और बच्चेदानी में ना सूजन हो गया है।
हम्म।
हाँ, और दूसरा बीमारी है कि कमर में इतना दर्द होता है, इतना दर्द होता है कि इधर से हाथ में भी दर्द होने लगा, कमर में भी दर्द होने लगा है। और दूसरा बीमारी है कि कल एक दो तीन साल पहले शुगर भी हो गया था, अभी उम्र भी ज़्यादा नहीं हुआ। और
ठीक है। आपकी उम्र कितनी है इस वक्त?
अभी तो फ़िलहाल तीस है, थर्टी।
छत्तीस।
नहीं तीस तीस।
तीस बत्तीस के आसपास है।
अच्छा देखिए
हाँ बत्तीस में है अभी तो तीस भी नहीं ढंग से पूरा है।
ठीक है।
अच्छा देखिए, बहुत कम उम्र में आपको ये सारी परेशानियां हो गई। एक तो देखिए, यूनानी में हर मर्ज़ का मजबूत इलाज है। जैसे आपके कुछ शुगर है तो शुगर में एहतियात लाजिम है मीठी चीज़ों की, आलू और चावल की। और इसके लिए गुड़मार बूटी गुड़मार बूटी और मेथी और आंवला, ये तीन चीज़ें आप बराबर बराबर वज़न में लेकर पाउडर बनाएं और एक एक चम्मच दो से तीन वक्त तक पानी के साथ खाया करें। इससे आपको बहुत फ़ायदा रहेगा और शुगर कंट्रोल रहेगी और जो डॉक्टर दवा दे रहा है वो भी आप खा सकते हैं। दूसरा, जो दर्द आपके कमर में है और हाथ में दर्द आ गया है, उसके लिए आप एक दवा बता रहा हूँ, वो, वो ये है कि गोंद स्याह और गोंद स्याह और अलसी दोनों को बराबर बराबर वज़न में लीजिए और दोनों को खूब बारीक पाउडर बना लीजिए और एक ग्राम सुबह एक ग्राम शाम दूध या पानी के साथ आप इस्तेमाल करें तो आपकी हर जोड़, हर नर्व, कमर दर्द, घुटनों में दर्द, ये पूरी बॉडी की ये रिपेयर करता है। महीना दो महीना इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।
तो चलिए नीतू जी, आपको चावल और आलू से थोड़ा परहेज रखना है और इसके साथ ही अलसी और काला जो गोंद होता है उसका पाउडर बनाकर इस्तेमाल करना है। उम्मीद करते हैं कि आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। एक और कॉल हमारे साथ मोहम्मद यासीन है जम्मू से। यासीन जी, आपको क्या परेशानी है?
अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब।
वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम।
हकीम साहब मैं जम्मू कश्मीर श्रीनगर से बात कर रहा हूँ।
जी जी फरमाइए।
हाँ सर मेरी जो ये राइट आर्म है आर्म पीठ में मेरा एक वाइट दाग निकला है सफ़ेद।
हम्म।
तो एक साल से है मैंने कोई दवाई नहीं ली अभी तक।
उम्र क्या है आपकी?
फोर्टी टू है।
ठीक है। तो देखिए ऐसी जगह पर है जहाँ बहुत बुरा नहीं लगता, ढका रहता है और इसका इलाज है बहुत लंबा और ऐसे लोग भी ठीक हो जाते हैं जिनको सफ़ेद दाग हैं। और देखिए बाबची नाम की एक दवा है, वो खुशबूदार दाने दाने से होते हैं और मेथी के तरह से होते हैं। इनको आप चार पीस इसके रोज़ाना चबा के खाया करें। और खून साफ़ करने वाली और दवाएं भी आप ले सकते हैं और काफ़ी वक्त लगता है। सफ़ेद दाग के मरीज़ अक्सर इलाज करते करते थक जाते हैं और जब वो थक जाते हैं वहाँ से उनका इलाज फ़ायदा शुरू होता है, क्योंकि इसमें साल दो साल भी लग जाते हैं, आदमी परेशान हो जाता है और इलाज करने वालों को भी शर्म आने लगती है कि इतना टाइम हो गया। लेकिन इसका काफ़ी लंबा हर पैथी में इलाज है, आप चाहें तो ये इलाज ले सकते हैं।
तो यासिन जी, इलाज ज़रूर लंबा है लेकिन फ़ायदा पहुंचेगा, बस थोड़ा सा आपको सब्र रखना है और यहाँ उसी सब्र के साथ दवाई जो बताई है, जो नुस्खा यहाँ पर हकीम साहब ने बताया, उसको अपनी ज़िंदगी में अमल में लाना है। दिल्ली से हमारे साथ अदनान मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी अदनान, बताएं आपको क्या परेशानी है, क्या तकलीफ़ है?
मैम मेरे पेट में गैस बनती है।
जी।
जो गैस से बहुत परेशान हूँ, गैस पेट में ही बनती है, ऊपर ऊपर नहीं आती।
जी, उम्र क्या होगी आपकी?
उम्र है जी फिफ्टी वन।
51। हकीम साहब कुछ बताना चाहेंगे आप अदनान को?
हाँ देखिए गैस तो पेट में ही बनती है और इसके लिए बहुत सारे नुस्खे जाते हैं। और एक नुस्खा मैं बताता हूँ अक्सर कि सौंफ, सौंठ, ज़ीरा, अजवाइन और मोरिंगा का गोंद, इन सबको हम वज़न लेकर पाउडर बना लें और एक चम्मच सुबह एक चम्मच शाम खाने से पहले लिया करें पानी के साथ, तो आपको इस मर्ज़ में फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो चलिए ये चीज़ जो बताई है अभी आपको हकीम साहब ने, इसे इस्तेमाल करके देखिए, उम्मीद करते हैं कि आपको फ़ायदा पहुंचेगा। हकीम साहब, हम बात कर रहे हैं हाई बीपी की। हाई बीपी के लिए क्या एक उम्र होती है कि एक उम्र के बाद ही ये परेशानी होती है, बीमारी होती है, या आजकल की जो ज़िंदगी है, जो खान-पान है, जिस तरह की चीज़ें हम खाते हैं, जिस तरह का खाना हम लोग अपनी लाइफ में यूज़ करते हैं, खाते हैं उसे, उससे भी ये परेशानी बढ़ती है?
और देखिए कई वजूहात, जैसे शुरू में ही मैंने कहा कि अगर उम्र पैंतीस चालीस से ज़्यादा है तो कुदरती तौर पर खून गाढ़ा होता है। और फिर बाहर का खाना भी इसमें बहुत दखल रखता है कि हम, हमारा खून गाढ़ा या खून गंदा हो जाता है, क्योंकि बाहर से जो आता है वो हमें पता ही नहीं कि हम क्या खा रहे हैं। एक प्रोडक्ट जो बहुत आसानी से मिलता है और हम ऑर्डर करके मंगाते हैं या बाज़ार जाकर खाते हैं, वो जायका तो बना देते हैं आपका, लेकिन उसमें सेहत नहीं डालते।
जी। जी।
जबकि हमारी माँ या बहन या जो भी घर में ऐसे मोहतरम रिश्ते हैं इज़्ज़त वाले, तो वो चाहे जायका आपके नहीं बनाए लेकिन उसमें सेहत और खुलूस ज़रूर डालते।
जी।
तो ये समझना होगा कि अगर हमारे खून में चर्बी ज़्यादा है, जिसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, तो उसको बाहर करना होगा, वरना फिर हम हमेशा के मरीज़ रह जाएंगे।
जी।
अगर हमारे हार्ट ब्लॉकेज आजकल बहुत ज़्यादा होने लगे हैं, आपने देखा होगा कि आपके बहुत करीबी लोगों के मालूम हुआ रात को अटैक आ गया और डॉक्टर ने बताया कि उनकी दिल की जो रगें हैं उसमें चर्बी जम चुकी है, ब्लॉक हो गई हैं।
जी। जी।
तो 40 साल के बाद हर किसी को होशियार हो जाना चाहिए कि हमें ऐसा मर्ज़ हो सकता है। और ऐसे लोग जो 40 साल से ज़्यादा हैं वो बहुत नफ़े में रहें अगर लहसुन खाया करें। मैं ख़ुद काफ़ी उम्र दराज हो गया और क्योंकि मैं भी आम इंसान हूँ, मैं भी आठ दस लहसुन रोज़ाना इस्तेमाल करता हूँ खाने के साथ।
जी।
तरीका यह है कि एक निवाले के साथ एक लहसुन चबा के खा लीजिए और ऐसे चार पाँच सुबह, चार पाँच शाम, फिर सारा खाना खा लीजिए। तो ये आपके हार्ट को ब्लॉक नहीं होने देते, यानी रगों में जो चर्बी होती है उसको ये खोल देते और खून को पतला रखते हैं।
जी।
खून पतला रहेगा तो प्रेशर नहीं पड़ता और जिन लोगों को ब्लड प्रेशर है वो भी अगर लगातार ये इस्तेमाल करें तो ब्लड प्रेशर की शिकायत से भी यानी निजात मिल सकती है।
जी। बहुत खूब। अनिल हैं दिल्ली से। अनिल, बताएं आपको क्या परेशानी है?
नमस्ते मैम।
जी।
जी आदाब।
नमस्ते डॉक्टर साहब।
जी जी आदाब अनिल भाई, बताइए क्या सवाल?
डॉक्टर साहब मेरे ना जोड़ों में दर्द रहता है
जी।
और मैं थोड़ा पैदल चलता हूँ दस पंद्रह कदम तो मेरा सांस फूलने लगता है।
एज कितनी है अनिल भाई आपकी?
मेरी बयालीस साल है।
ठीक है। आ, अच्छा देखिए, अगर आपको फेफड़े की यानी लंग्स की कोई बीमारी है तो उसका इलाज कराएं। एक बार मुआयना करा लें, अपना जांच करा लें। और अगर सांस फूलता है इस वजह से कि आपका खून गाढ़ा है या आपके ब्लॉकेज हो चुके हैं, हार्ट ब्लॉकेज जिन्हें कहते हैं, तो फिर उसका इलाज कराना पड़ेगा। पहले आपको अपना मुआयना कराना पड़ेगा। और ये जो आपके दर्द होता है इसका एक बड़ा अच्छा इलाज है, और वो ऐसा है कि दुनिया की बेहतरीन एक दवा है जिसे हम काला गोंद या गोंद स्याह कहते हैं, लेकिन ये बड़ा मुश्किल से मिलता है और नकली मिलता है और बहुत महंगा भी होता है, तो उसे सोच समझ के लें और इसका पाउडर बना लें। गोंद स्याह और अलसी दोनों को हमवज़न लेकर पाउडर बना लें और एक ग्राम सुबह, एक ग्राम शाम खाने के बाद पानी से लें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
बिल्कुल, हकीम साहब ने जैसा बताया कि काला गोंद और अलसी ज़रूर इस्तेमाल करें। हकीम साहब, एक बात जानना चाहूँगी मैं आपसे, अलसी के आपने फ़ायदे हमें बताए थे लास्ट एपिसोड में, प्रोग्राम में, और काला गोंद जिसे आप बार बार जिक्र करते हैं, क्या अलसी और काले गोंद को दोनों को मिलाकर डेली यूज़ में भी हम यूज़ कर सकते हैं?
हाँ देखिए, ये जो काला गोंद है ये डेली यूज़ नहीं कर सकते और जब इस्तेमाल कर सकते हैं जब हमें किसी दवा से फ़ायदा ना हो रहा हो।
जी।
अक्सर ये जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द और घुटनों का दर्द और उम्र का दर्द, सबसे बड़ी तो उम्र का दर्द होता है, और ये दर्द बाज नहीं आता, होता हर किसी को है।
जी। बिल्कुल।
और ये कौमियत भी नहीं देखता, ये तासुबी भी नहीं है, ये हिंदू को भी होगा, सिख को भी होगा, ईसाई को भी होगा, किसी को नहीं छोड़ता।
बिल्कुल।
तो जब एक एक उम्र आने लगती है, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि पैंतीस चालीस साल, तो ये फोर्टी टू इनकी एज है, अब ये शुरू हो गया।
जी।
अब जब तक ये, अब आजकल आदमी थोड़ी सी दवाइयाँ भी जानता है, और कोई भी किसी को बुखार हो तो बुखार की गोली खा लेता है और दर्द हो तो दर्द की गोली खा लेता है।
जी। बिल्कुल।
तो ये दुनिया की एक ऐसी दवा है काला गोंद जो हम डेली यूज़ नहीं कर सकते। जो फ्लैक्सीड मैंने बताया वो डेली का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं।
जी।
ये बहुत तेज़ है, इसकी खुराक ही आधा ग्राम है, इससे ज़्यादा खाना मना है।
जी।
और इससे बेहतरीन दवा पूरी दुनिया में, काले गोंद से बेहतर दवा पूरी दुनिया में, आ, क्योंकि मैं भी तजर्बेकार आदमी हूँ और मैं बचपन से खिदमत कर रहा हूँ तिब में, इसमें आयुर्वेद में।
जी। बहुत खूब।
तो इससे बेहतर दवा जोड़ों के दर्द की मेरे तजर्बे में नहीं आई। ये दरअसल दवा नहीं बल्कि एक ऐसा ट्रीटमेंट है जो हमारे हर जोड़, हर नर्व पर काम करता है और चंद हफ्तों में या चंद महीनों में हमारी पूरी बॉडी की रिपेयर कर देता है।
जी।
तो इसके बारे में बहुत सीरियस लोगों को बताता हूँ कि ये महंगा बहुत मिलता है। अच्छा, आजकल बेईमानी बहुत है।
जी।
बेईमानी है कि ये मिलता बड़ी मुश्किल से है, नकली मिलता है, फिर दस बारह हज़ार रुपये किलो मिलता है। अब जहाँ हम रहते हैं वहाँ पचास रुपये किलो का अगर दूध आता है तो उसमें भी मिलावट आ जाती है।
बेशक।
जहाँ दस बारह हज़ार रुपये किलो की चीज़ें वहाँ भी लोग मिलावट करेंगे ही करेंगे।
बिल्कुल।
तो पहले इसकी पहचान होनी चाहिए कि होता कैसा है। तो जायके में इतना कड़वा होता है ये कि मैंने दुनिया में इतनी कड़वी चीज़ नहीं देखी। यानी जो करेला और नीम लोग खाते हैं और कैसे थू थू करते रहते हैं, लेकिन ये तो कुछ भी नहीं।
जी।
यानी अगर आपने ज़रा सा ज़बान पर रख लिया ये तो इतना कड़वा हो जाएगा कि शाम तक आपका मुंह कड़वा रहेगा अगर आप कोई मीठा या नमकीन चीज़ नहीं खाते। तो इसकी पहचान मैं बताता रहता हूँ और हम लोग इसको दस्तयाब करते हैं, लेकिन हमारे पास भी इतना नहीं होता कि सबको दे सके।
जी।
हम अपनी कंपनी के लिए मंगाते हैं, हमारी कंपनी जोड़ों के दर्द पर अहम काम करती है, लेकिन हमारे पास इतना होता ही नहीं।
जी।
हमारे पास ऑर्डर आते हैं तो हम बहुत ही कम लोगों को दे पाते हैं, सबको नहीं दे पाते। तो ये दुनिया की सबसे अहम और कीमती दवा है, लेकिन असली मिलनी चाहिए। जिसको असली मिल गई समझ लीजिए उसको फ़ायदा मुमकिन है।